शनि मार्गी हो जाने वाले हैं, यानी कि इसका प्रभाव कर्क राशि पे कैसा रहेगा। अभी कर्क राशि पे शनि की ढैया का प्रभाव तो मित्रों चल ही रहा है और ढैया की के कारण कर्क राशि को धन की हानि हो रही है, करियर में बहुत अच्छा लाभ नहीं मिल पा रहा है, कर्जे पे कर्जा, कार्यों में बाधा सहने को मिल रही है। और खासकर अगर देखा जाए तो 2023 और 2024 दो साल कर्क राशि वालों से मेरी टेलीफोनिक बात हुई है तो 80 परसेंट लोगों का यही कहना है कि हम बहुत मेहनत कर रहे हैं, उसके बाद भी हमें रिजल्ट नहीं मिल रहा है। उसका कारण यह है कि कर्क राशि बड़ी बड़ी कैप्चरिंग राशि है, बड़ी अच्छी राशि है। कर्क राशि वाले गाने, खाना बनाने यानी सेल्फ डिपेंडेंट राशि होती है। कर्क राशि वाले एक बार जीवन में किसी चीज़ को याद करें तो भूलते नहीं है। कर्क राशि वाले जो व्यक्ति होते हैं पढ़ने लिखने में बड़े माहिर होते हैं, उसके बावजूद भी अभी शनि की ढैया के कारण उनको सफलता नहीं मिल पा रही है। और अब क्या है कि शनि जा रहे हैं, यानी कि अप्रैल 2025 में शनि कहीं ना कहीं कुंभ राशि से मीन राशि में गोचर कर रहे हैं। और कहा जाता है जाता जाता शनि धन धान्य को भर जाता है और जाता जाता शनि बहुत कुछ दे के जाता है। तो कर्क राशि से तो इसने दो साल बहुत कुछ लिया है, क्या कुछ दे के जाएगा इसके बारे में चर्चा इस मित्रों इस कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। और शनि अभी अभी 15 नवंबर में मार्गी हुए हैं तो इसका क्या प्रभाव मिलेगा। तो ये ये कर्क राशि की कुंडली है, कुंडली के अनुसार अष्टम भाव में शनि विराजमान है, अष्टम भाव में, और कहा जाता है अष्टमे शनि मार्गी धन हानि दायका, यानी शनि जब भी यहाँ से अष्टम भाव में रहते हैं तो कहीं ना कहीं ऐसे में धन हानि देते हैं। लेकिन अब क्या है कि जाता जाता जो शनि है जो चला जाएगा तो वो आपका कर्जा उतारता हुआ जाएगा। ढैया का प्रभाव जो आपके करियर पे, आपके अपने धन पे पड़ा है वो कम हो जाएगा, कार्य में बाधाएं नष्ट होगी, धन हानि जो चल रही है उसमें अब आपको राहत मिलेगी, कर्जा भी आपका कम होता हुआ नजर आएगा। कारण क्या है कि आप शनि अप्रैल 2025 में जा रहा है और जाते जाते जिन राशियों को वो सबसे ज़्यादा कष्ट देता है तो वहाँ चार पाँच महीने के अंदर ही राहत आप महसूस करेंगे। यानी अब शनि जागृत हो गए हैं, अब आगे की ओर चलेंगे तो जा ही रहे हैं, टाटा बाय बाय कर रहे हैं आपकी राशि को, आपके ऊपर जो ढैया चल रही है उसको टाटा बाय बाय कर रहे हैं, तो आपको अब धीमे धीमे करके अच्छा रिजल्ट मिलता हुआ नजर आएगा। साथ ही साथ शनि की तीसरी दृष्टि, अष्टम भाव से तीसरी दृष्टि के बारे में बात करें तो आपके दस दसम भाव में जो करियर में कर्क राशि की परेशानियां चल रही थी, करियर में आपको गलत काम दे दिया गया था, आपकी पावर छीन ली गई थी, आपका डिमोशन कर दिया गया था, आपको पावरलेस कर दिया गया था, अब धीरे धीरे चीज़ें आप ट्रैक पे आने लगेंगी। और साथ ही साथ अधिकारियों से या मैनेजमेंट से जो नाराज़गी थी वो अब धीरे धीरे दूर होती हुई और आपको काम सही ट्रैक पे, सही पोजीशन जाता जाता शनि आपको देके जाएगा। शनि की सातवीं दृष्टि आपके धन भाव पे बैठा है, तो धन भाव पे जो दो ढाई साल में आपने शेयर में इन्वेस्ट किया, जहां भी निवेश किया, वहां पर आपको नुकसान हुआ या किसी व्यक्ति ने आपको धोखा दिया, धन हानि की, तो कहीं ना कहीं अब आपके रिकवरी का समय है। तो ये जो चार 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 पाँच महीने में शनि जो जा रहा है, ये आपको रिकवरी करने का मौका मिलेगा। कुछ मार्केट में डूबा हुआ धन भी आपका रिकवर होता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि कुछ रिकवरी आपको मिलेगी। साथ ही साथ देखा जाए तो शनि की दसवीं दृष्टि आपके पंचम भाव में, तो जाता जाता शनि नई नौकरी का ऑफर आपको दे सकता है, अच्छा खासा आपको पैकेज दे सकता है। जाता जाता शनि संतान से संबंधित जो परेशानी चल रही है वो दूर कर सकता है। स्टूडेंट की विद्या में जो समस्या चल रही है वो दूर करेगा जाता जाता शनि। चाहे चाहे आप विद्यार्थी हो मित्रों, चाहे आप कहीं ना कहीं कर्क राशि के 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 दाम्पत्य हो जिनकी संतान नहीं हो रही, तो संतान से संबंधित जो भी परेशानी चल रही है वो दूर होगी। या कर्क राशि के वो लोग जो जिनको नौकरी नहीं मिल पा रही है, नौकरी में सही पोजीशन नहीं मिल पा रही, तो अब जो जाता जाता शनि है आपके लिए बहुत कुछ अच्छा रहेगा। और अप्रैल 2025 में तो ये मीन राशि में चले जाएगा, तो आपके ऊपर से जो ढैया है वो छूट जाएगी। तो मित्रों ये था जनरल प्रेडिक्शन। यदि कर्क राशि के हैं आप और आपको बिल्कुल एक्यूरेट चाहिए, दशा महादशा अंतरदशा क्या क्या योग योग मेरी कुंडली में बन रहे हैं, मुझे पर्सनलाइज चाहिए, तो उसके लिए आपको seven two one zero one two four two eight nine पे देश में बैठे हैं विदेश में बैठे हैं कॉल ना करें, क्योंकि टाइम का डिफरेंस आ जाता है, क्योंकि हम भारत में रहते हैं आप विदेश में रहते हैं और टाइम जोन का इफेक्ट हो जाता है। तो आप आपको कॉल नहीं करनी है, आपको व्हाट्सएप करनी है, सभी को व्हाट्सएप करना है, नाम, date of birth, time of birth, place of birth आप मुझे टाइप करके भेजें, व्हाट्सएप करें। और एक हल्का सा हमने शुल्क लिखा हुआ है, वो शुल्क आप पे करके मुझे स्क्रीनशॉट भेज दें। बहत्तर घंटों के अंदर आपसे बात हो जाएगी। हमारी ओर से हम आपको कॉल करेंगे, आपको कॉल करने की आवश्यकता नहीं है। मित्रों इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, जय माता दी।